अभिनाश पांडे जी, अशो गेलोट जी, सचेन पाइलट जी, रगुवीर मिना जी, लाल जी देशाई जी, राकेश पारिक जी, कॉंग्रेस पार्टी के सब मंत्री, MLA's, कॉंग्रेस पार्टी के नेता, सिवादल के हमारे सब वॉलेंटियर्स, कारेकरता, भाईयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार आप दूर-दूर से आए हैं, इसके लिए दिल से धन्यवार। वो नफरत फिलाते हैं, वो सुबह उठकर, हाफ पैंट पहन कर, लाठी उठाते हैं, और हम देश को जोडने का काम करते हैं, हम प्यार और महबत से काम करते हैं, यह बेसिक फरक है। बड़े-बड़े भाशन होते हैं, नरेंद्र मोदी जी के, देश को बदलना है, सत्तर साल में कुछ नहीं हुआ, लाल के लिए से कहते हैं, मेरे आने से पहले हाथी सो रहा था। मतलब गांधी जी ने कुछ नहीं किया, सरदार पटेल जी ने कुछ नहीं किया, जवालल नहरू, अम्बेटकर जी, देश के तमाम चीफ मिनिस्टर्स, देश की जनता, देश के किसान, देश के मजदूर, देश के छोटे दुकानदार, इन्होंने कुछ नहीं किया, नरेंद्रमोदी आया, और फिर उसने हिंदुस्तान में काम शुरू किया, यह इनकी मिन्टैलिटी है, इनकी सोच है, और इनको यह भी समझ नहीं आता है, कि जब यह ऐसे बोलते हैं, तो यह कॉंग्रेस पार्टी का अपमान नहीं कर रहे हैं, देश के हर नागरेक, देश के हर व्यक्ती का अपमान कर रहे हैं, और कॉंग्रेस पार्टी, कॉंग्रेस पार्टी बोलती है, हमारे प्रधान मंत्री बोलते हैं, हमारे नेता बोलते है गांधी जी के कोट्स आप पढ़िये सदार पटेल जी के बारे में पढ़िये अमबेटकर जी नहरू जी इनके बारे में पढ़िये ये सब बोलते हैं जो भी देश में होता है वो देश करता है जो भी देश में होता है वो देश का किसान करता है देश का मजदूर करता है देश का युबा करता है देश की माताएं बहने करती है तो इनके लिए हिंदुस्तान एक प्रोड़क्ट है हमारे लिए हिंदुस्तान समुद्र है इसमें सब लोग है एक साथ ये मिल कर चलता है उनके लिए हिंदुस्तान प्रोड़क्ट है जैसे उ प्रोड़क्ट का पूरा का पूरा फाइदा उनके चंद 10-15-20 मित्रों को मिलना चाहिए यह फरक है हम मन्रेगा करते हैं हम किसान की कर्जा माफी की बात करते हैं सतर हजार क्रोड रुपे कर्जा माफ करते हैं राजिस्तान में गेलोड जी ने किया मध्यप्रदेश में किया पंजाब में किया करनाटक में किया और नरेंद्र मोधी जी किसान को भाशन देते हैं उनसे वाइदे करते हैं और फिर साड़े तीन लाग करोड रुपे अने लंबानी निरभ मोधी मैउल चोकसी ललित मोधी विजय मालिया का कर्जा माफ करते हैं देश को 15-20 लोगों के ल चड़ाई है हम कहते हैं देश सबका है और नियाए सबको मिलना चाहिए किसान को नियाए मिलना चाहिए गरीबों को नियाए मिलना चाहिए छोटे दुकानदारों को नियाए मिलना चाहिए सबको नियाए मिलना चाहिए वो कहते ना किसान आतम हत्या करें तो ठीक है पूरी देश की जनता लाइन में बैंक के सामने खड़े हो जाए, लोग मर जाए, कोई फरक नहीं पड़ता, गबबर सिंग टैक्स लागू करना है तो करेंगे, पांच टैक्स लागू करेंगे, कोई फरक नहीं पड़ता किसको नुकसान हो, किसको ना नुकसान हो, फाइदा 10-15 कहीं भी जाके बोलो, चोकिदार जवाब दिलता है चोरे, चोकिदार चोरे, और पूरा देश जानता है कि चोकिदार ने चोकिदारी अने लंबानी की की, 15-20 उद्योगपतियों की की, किसानों की, मजदूरों की, छोटे दुकानदारों की नहीं की, उल्टा चोकिदार ने और कौंग्रेस प्रेजिडेंट आज इस्टेट से पहला काम सेवादल से माफी मांगने का करता है और क्यों आप पूछोगे कि कौंग्रेस प्रेजिनेट अपने ही संगटन, कांग्रेस पार्टी के प्यारे संगटन से उनके अधिवेशन में माफी क्यों मांग रहा है और मैं आपको बताना चाहता हूँ मैं आपसे माफी इसलिए मांग रहा हूँ क्योंकि जो आपकी जगह है कॉंग्रेस पार्टी के परिवार में जो आपकी जगह है जो आपको आधर मिलना चाहिए वो आदर आपको नहीं मिला है और मैं एक परस्नल माफी भी मांगना चाहता हूँ मैंने मैंने कॉँंग्रेस नहीं सुनिए मैंने कॉँंग्रेस पार्टी के ओवर से आपसे माफी मगर मैं आपसे पर्सनल माफी भी मांगना चाहता हूँ, आज अभी लाइन अप में सेवादल के जो बिहार के चीफ हैं, उन्होंने मुझसे एक बात बोली, उन्होंने मुझसे बोला कि बिहार में बहुत बड़ी मीटिंग हुई, जबर्दस्ट मीटिंग हुई, लाखों लोग आए, कॉंग्रेस प्रेजिडेंट ने युवा कॉंग्रेस का नाम लिया, महिला कॉंग्रेस का नाम लिया, एनस्यू आई का नाम लिया, मगर सेवधल का नाम नहीं लिया, तो मैं आपके सामने अपनी गलती मन्जूर करता हूँ, और मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूँ, कि ये कभी नहीं होने वाला है आज के बार, और इसका कारण है, इसका कारण है क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी की रीड की हटी, कॉंग्रेस पार्टी के विचारधारा के रक्षक, जिसको फर्स लाइन अफ डिफेंस कहते हैं, फर्स लाइन अफ डिफेंस, यूथ कॉंग्रेस नहीं है, नसुआ नहीं है, डिस्ट्रिक प्रेजिडंट नहीं है, कॉंग्रेस प्रेजिडंट नहीं है, सेवा दल, तो आपको मैं यहाँ आश्वासन देना चाहता हूँ, कि आप हमारा सबसे जरूरी संगठन हो, और मैं चाहता हूँ, और मैं यह करूँगा, कि जो आदर आपको मिलना चाहिए, चाहिए वो कॉंग्रेस प्रेजिडंट से हो, चाहिए वो हमारे चीफ मिनिस्टर से हो, चाहिए वो डिस्क्रिक प्रेजिडंट, ब्लॉक प्रेजिडंट से हो, वो आपको मिलेगा, अब मैंने आपसे माफी मांगी मैं शिकायद भी करना चाहता हूँ कि परिवार है जिस प्रकार से सेवा दल को जनता के साथ मिलकर लड़ाई लड़नी चाहिए उस प्रकार मैं आज की बात नहीं कर रहा हूँ मैं पहले की बात कर रहा हूँ उस प्रकार सेवा दल ने काम भी नहीं किया अब एक एक नई शुरुआत करनी है कॉंग्रेस पार्टी सेवा दल को अपना सबसे जरूरी संगठन मान के चलेगी मगर सेवा दल सेवा दल कॉंग्रेस पार्टी का सबसे मजबूत संगठन बन के दिखाएगी इसका मतलब कि लाखों नई युवाओं को सेवा दल में लाना पड़ेगा जब आंदी आएगा आंदी आएगी तुफान होगा तो वहाँ पे सेवा दल के लोग या आपकी जो सफेद वर्दी है सफेद टोपी है वहाँ पे हजारों में दिखाई देनी चाहिए जहां भी हिंदुस्तान को चोट पहुँचती है दर्ध होता है जहां आरेसेस नफरत वैलाती है जहां आरेसेस बाटने का काम करती है एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाती है एक जात को दूसरी जात से लड़ाती है एक प्रदेश को दूसरे प्रदेश से लड़ाती है जैसे अभी उन्होंने नौर्थीस में आग लगा दी पूरे नौर्थीस में आग लगा दी जहां भी आग लगाएंगे वहाँ प्यार के साथ आग को बुजाएंगे मैं आपकी पूरी रक्षा करूँगा आपका अपमान नहीं होगा और आपको हम सबसे जरूरी संगठन बनाएंगे मगर आपको RSS के खिलाफ पूरे दम से जहां वो नफरत फिलाते हैं वहाँ आप प्यार फिलाओ जहां वो आप जहां लाटी चलाते हैं आप जागे गले लगो आपने पार्लिमंट आउस में देखा एक तरफ नरेंद्र मोधी मेरे परिवार के बारे में मेरे बारे में उल्टी सीदी बात करता है करते हैं गाली देते हैं पूरी कॉंग्रेस पार्टी का अपमान करते हैं कहते हैं कॉंग्रेस पार्टी को मिटा दूँगा और कॉंग्रेस पार्टी का प्रेजिडन लोग समा में जाके उनसे गले मिलता है और आपने उनका चेहरा देखा होगा भाई और मैंनो नफरत को नफरत नहीं काट सकती नफरत को प्यार ही काट सकती है और मैं आपको बता रहा हूँ मैं आपको बता रहा हूँ जब मैं नरेंद्र मोधीची से मिला जब मैं गले मिला मेरे दिल में उनके लिए नफरत नहीं थी और मैं एक्सपिरियंस बता रहा हूँ जब मैं उनसे गले मिला उनके अंदर जो नफरत थी उस नफरत को मेरे प्यार ने दबा लिया और मैंने नरेंद्र मोधी जी के चहरे में देखा पार्लिमंट में देखा उन्होंने मेरी और देखा और उनके अंदर जो नफरत थी उसको वो समाल नहीं पाए हिरान हो गए कि ये क्या हुआ मेरी नफरत को प्यार में कैसे काट दिया और इस बात को हर RSS के वियक्ती ने देखा देश के हर वियक्ती ने देखा कि नफरत को एक सेकंड में प्यार काट देती है और ये गांदी जी ने कहा और ये आपकी हिस्ट्रिया आपका हितियास है और मैं सेवादल की बात नहीं कर रहा हूँ मैं हिंदुस्तान की बात कर रहा हूँ ये इस देश का इतिहास है इस देश की हिस्ट्री है और आप देख लीजिए सेवादल की बात कीजिए गांधी जी की बात कीजिए अमबेटकर जी की बात कीजिए उससे पीछे जाईए वीरों की बात कीजिए जिनको हम भगवान मानते हैं उनकी बात कीजिए ये देश नफरत का देश नहीं है ये देश प्यार का देश है और ये आपका काम है ये आपकी जिम्मेदारी है आपको हम जगे देंगे आपको हम आधर देंगे मगर आपको कॉंग्रेस पार्टी को रास्ता दिखाना पड़ेगा जो आप ट्रेनिंग पहले करते थे जिसके प्रशंसा हर व्यक्ति करता है दूर दूर से लोग आते हैं कहते हैं मैंने तीन दिन की सेवादल की ट्रेनिंग की उसके बाद मेरे खून में कॉंग्रेस पार्टी का मेरा खून कॉंग्रेस पार्टी का हो गया मेरा DNA बदल दिया ये काम आपका काम है और जो आप पहले करते थे वो आपको आज करना है करना ही पड़ेगा मैं आपको बदाई देता हूँ कि आपने ऐसी बड़ी मीटिंग की चर्चा की विचारधारा की बात की मैं आपको बदाई देता हूँ और मैं आपको आने वाले समय के लिए अपनी और कॉंग्रेस पार्टी की पूरी की पूरी शक्ती देता हूँ नफरत देखिए नफरत डर का दूसरा लूप होता है डर के बिना नफरत नहीं हो सकती जिसको लोग नफरत कहते हैं वो सच मुझ में डर होती है ये आप में उनमें फरक है ये नरेंद्र मोधी जी में मुझ में फरक है मुझ में और आप में नफरत इसलिए नहीं है क्योंकि हमारे अंदर डर नहीं है वो अपना डर दिखा नहीं सकते हैं और डर को छुपाने के लिए वो नफरत दिखाते हैं और ये सब RSS के लोगों की बात है और मैं उनसे कहना चाहता हूं डरो मत डरने की कोई जरूरत नहीं है इस देश में किसी को डरने की जरूरत नहीं है और ये रास्ता गांदीजी ने दिखाया था गांदीजी के सामने दुनिया आप सुपरपार कड़ा है कोई हवाज है हवाई जाज नहीं कोई गाड़ी नहीं कोई धन नहीं ठीक है चश्मे की ज़रूरत थी तो चश्मा पहनते थे छोटी सी घड़ी थी अंग्रेजों के सामने खड़े होके अंग्रेजों को हरा दिया यह कॉंग्रेज पार्टी यह सेवादल और उसी समय अभी मुझे बताया गया बड़ी इंट्रेस्टिंग बात है अंग्रेजों ने सेवादल को बैन किया कौन से साल बैन किया किस साल बैन किया 27 अंग्रेजों ने सेवादल को बैन किया कि हिंदुस्तान में संगठन नहीं हो चकता है इसको खतम करो जैसे मोधी जी कहते हैं कंग्रेश मुक्षभारत वर्च अंग्रेजों न कहा सेवदल मुक्षभारत अ julya है हे बस्याद़ को बैन किया है और गान्दी जी कि है कि जैल जैल में रहे और हमारे नेताओं कि लिस्क नीकालो महात्मा गांधी सर्दार पटेल अंबेटकर अजाद सुभाश्चंद्र बोज पटेल जी सब के लिए निकालो उनके सामने लिखा है 15 साल जेल 10 साल जेल किसी ने माफी नहीं मांगी अंग्रेजों से इन में से एक व्यक्ति ने अंग्रेजों के सामने इसे हाथ जोड़ कर माफी नहीं मांगी सावर करजी ने एक के बाद एक एक के बाद एक एक के बाद एक नौ बार अंग्रेजों से माफी मांगी क्योंकि डर था उनमें उस डर को गांदी जी ने मिटाया सावर करजी डर को नहीं मिटा पाए इसलिए नफरत बहार निकली गांदी जी ने डर को मिटाया प्यार बाहर निकला तो आपको यही करना है डरने के कोई जरूरत नहीं हम हराएंगे इनको 2019 में हराएंगे मिटाएंगे नहीं हम मिटाएंगे नहीं हम इनको खतम नहीं करेंगे इनका कतल नहीं करेंगे इनको मारेंगे नहीं, मगर हराएंगे, और प्यार से हराएंगे, तो आप सब का मैं फिर से धन्यवाद करना चाहता हूँ, और मैं देश में, कोने कोने में आपकी सफेड टोपी आपकी वर्दी देखना चाहता हूँ, जहां आंदी हो, तुफान हो, हिंसा हो, नफरत हो, वहा आपके प्यार को वहां देखना चाहता हूं आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जयहिद हालो कॉंग्रेस पर्टी कॉंग्रेस पर्टी साथ यो मैं एक बात थैंक धन्यवाद धन्यवाद एक मिनट कर कि अब इस अभी अपने सान पर खड़े हो जाएंगे गेट टुकड़े प्रेंग